और सीधर शिरुवात बड़ी खबर के साथ प्रियागराच पुलिस लाइन में सुवक्त महत नरेंद्र गिरी की मौत के मामले में जाच को लेकर उचिस्तर ये मीटिंग चल रही है इस मीटिंग में ADG, ZONE, IG, DIG, DM और कमिशनर मौजूद है बड़ी खबर प्रियागराच की पुलिस लाइन में बैठक जारी, बैठक का हिस्सा ADG, IG, DIG, ये सभी मौजूद है प्रियागराच की कमिश्टर और DM भी बैठक में मौजूद है मामले की जाच को लेकर बड़े अधिकारियों की बैठक चल रही है जल्द ही किसी निर्णाय पे पहुचा जाएगा महंत मौत मामले में बड़े अधिकारियों की बैठक कैसे इस मामले में जाच और तेज हो क्या कुछ और रणनीती अपनाई जाएगी ये सब कुछ इस बैठक में साफ होगा ताकि जल्द से जल्द ये पता लग सके कि इस पूरे घटना करम के पीछे असल वज़ा क्या रही आपको बता दे महंत नरिंद गिरी का मौबाइल फोन फोरेंस जाच के लिए जाच चुका है इसके अलाबा जाच एजेंसिया लगातार जाच परताल में जुटी हुई है एके करके कडियों को जोड़ा जा रहा है और इसी बीच एक और बड़ी ख़वरा को बता दे समाजवादी पार्टी ने नरिंद गिरी की मौफ की मावले में जाच हाई कोड की किसी मौजुदा जज की निगरानी में करवाने की मांग की है पार्टी की ओर से ट्वीट किया गया है अखाड़ा परिशत के अध्याक्ष पूर्जे महंत नरिंद गिरी जी का देवलोग गवन अध्याक्मिक जगत के लिए अपूर्णे छती है संदिक दो परिस्तितियों में हुई उंकी मृत्यू की जाच हाई कोड के सिटिंग जजों की निगरानी में कराकर सच सामने लाय सरकार तो समाजवादी पार्टी की तरफ से कहा जा रहा है कि इस पूरे मावले में हाई कोड की सिटिंग जज की निगरानी में जाच हो ताकि जल से जल इसमें एक एक करके तस्वीर साफ हो उत्तप्रदेश के प्रियागराज में अखल भारतिया खाड़ा परिशत के अध्याक्षि महंत नरेंद्र गिरी की संदिग्द परिस्टितियों में हुई मौत की जात जारी है इस पूरे मामले को लेकर एक के बाद एक कई नए खुला से हो रहे है सूत्रों के मुताबिक महंत नरेंद्र गिरी को वीडियो के दम पर ब्लाक मेल किया जा रहा था सूत्रों के मुताबिक ब्लाक मेलिंग के मामले में एक स्थाने नेता भी जाच के दाएरे में है जिस नेता की बात हो रही है वो प्रियाग राज का ही बताया जा रहा है 22 पूरे मामले में आज प्रियाग राज पहुँचकर योगी आधीतिनात ने हर रास का परदा फाश होने और दोशियों को कड़ी सजा की बात कही है जबकि इस पूरे मामले पर अखाड़ा परिशद और विएच्पी लगातार जाच की मांग कर रहा है महंत नरेंद्र गिरी की संदिक्द मौट पर विश्वे हिंदू परिशद ने भी दुख जताया है विएच्पी ने मौट पर जाच की मांग की है अखाड़ा परिशत के अध्यक्ष होने के बाद भी, उसके मर्यादाओं में रहते हुए भी, हिंदू समाज की सब धाराओं को संगठित करना, हिंदूओं को बलशाली करना, राम मंदिर का निर्मान होना, और अपने समाज के दोशों को दूर करने वाला ऐसा प्रयत्न करते रहे वो जीवन भर, उनका अभाव हमें खलेगा, और उस अभाव की पूर्ति हम कर सकें, इसका हम प्रयत्न करेंगे, उनके आत्मा को शांती मिले, इसके लिए इश्वर से प्रात्न करेंगे, यह दुखद है कि यह मृत्यू सा भाविक नहीं थी, आत्मत्या उन्होंने की, ऐसा सुसाइड नोट बता रहा है, मुझे बताया गया है कि जिन लोगों का नाम उस सुसाइड नोट में है, उनके खिलाफ 306 में मुकदमा दर्ज़ किया गया है, माने, अबेट्मिन्ट तु सुसाइड है। वो संचालित कर रहे थे, पुझे संतों का और खासकर उनका हिंदू समास पर विशेश कर पा रही है, उनका अचानक आकस्मिक जो प्रमलीन होना, विशिंदू परशद और हिंदू समास कर रही है। अनुमान गड़ी के महंत राजुदास ने कहा कि नरेंदर गिरी आत्मात्या नहीं कर सकते है। हमने अभी भी सुना के नरेंदर गिरी जी महाराज ने आत्मात्या कर लिया है। बहुत ही दुख की बात है, हमारे बहुत अच्छे मित्रते, हमारे पेर के निचों की तो जमीन ने किसके गई। हमें उत्तर प्रदेश के मुक्य मंत्री जी पूरुन विश्वास है, कि मुक्य मंत्री जी जो है, सीबी आ इजाज का आदेश देंगे और इसमें जो है, दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा। निश्यत रूप से मुझे कुछ सड़ी अंतर की भी बद्बू आरी है। अगर हम लोगों को तनिक भी आवास हो पाता कि ऐसा कुछ होने वाला है, तो शायद आज जो देखने को मिल रहा है, ऐसा कुछ होता न, वो हमेशा की तरह एकदम नॉर्मल थे, उन्होंने उसी तरह भोजन किया, लेकिन जो ये पूर विकी घटनाय रही है, उनके आचरंट अभी परिशान थे वो, तो उन्होंने जो खदम उठाया है, वो हम सभी के लिए और ये इस पूरे समाज के लिए दुरभागे पूर्ण है। खटना है, क्योंकि मैं प्रियागराच से आता हूँ, तो एक सदमा भी है, क्योंकि हम लोग व्यक्तिकत उनके साथ उठना बैठना रहा, उनका आश्रवाद मिलता था, मैं कल बुलन शहर साथ, जब ये घर में को सूशना मिली थी, लेकिन जिस प्रकार से वो आत्म हत्या और उसके साथ साथ एक उनका एक नोट भी है, जिसके अंदर कुछ चीजें लिखी गई है, अब उसको देखते हैं, पलीस जांच कर रहे हैं, मेरी स्वेम भी बात हुई है वहाँ पर, एडी जी के लेवल पर, और वो जांच हो रही है, जांच के बाद उसमें क्या चीज न लोट का भी, तो उसके बाद हम लोग देखते हैं, क्या है, क्या नहीं है, और मगर ये दुर्भाग्या है, ये पूरी तरह से, पूरी तरह से भ्रामप और दोस्कून है, इस मामले की राजनीती बंद होनी चाहिए, ये राजनीतिक विशें नहीं है, एक संत ब्रमलीन महंत की संदिक दुमौत परशिफ सेना सांसर संजराउत ने कहा, कि पाल घर में जब दोसाधों की हत्या हुई थी, तो सवाल उठे थे, महंत की मौत की जाच होनी चाहिए, वहीं ब्यस्पी नेता सुधीदर भधौरिया ने कहा, कि मामला गंभीर है, और इसकी से जाच होनी चाहिए, अत्मात्या का मामला है, लेकिन रहस्य मैं है, उनका जो मन था, बहुत ही खंबिर था, उनकी इरादे बहुत पक्के रहते थे, जब उनसे बात करते थे, तो ऐसी व्यक्ति, ऐसे हमारे माग्रदर्शक अत्मात्या कैसे कर सकते हैं, नरंदगरी जी की दर्दनाक रहस्य मुल्ट के बाद भी यही सवाल, महाराष्टर पुछेगा, पुरा उत्तर प्रदेश कुछेगा, और दिल्ली तक यह सवाल पुछते रहेंगे, तो हम जानना चाहते हैं, यह क्या हुआ और कैसे हुआ, नरेंद्र गिरिय जी का मैंने सुसाइड नोट के का बयान सुना है, सोश्यल मीडिया पर वो चल रहा है, इसमें गहराई से जाच होनी चाहिए, जो भी लोग है, अगर दोशी है, वो या अन्य कोई भी बात है, वो सामने आनी चाहिए, और जो दोशी है, अगर उन लोगों को सजा मिली चाहिए, तो अंतिम दर्शंग के लि कल की घंटना को लेकर के बहुत सारे साख से कलेक्ट के गये है, चूंकि एक बरिष्ट धर्माचारे और अख़ड़ा परिशत के अध्याक्स से जुड़ावा मामला है, उन्हें इस पूरे केस की प्रोपर्टी का हिस्सा मानते वे, पुलिस के एक टीम, जो है के एडिजी जॉन, आईजी रेंज, और डिआईजी प्रियागराज, ये तीनों और मडला युक्त प्रियागराज, ये सभी अधिकारी, एक साथ मिलकर के टीम वर के साथ इस कारिक्तरम को आगे बढ़ा रहे हैं, एक एक घटना का प्रताबास होगा, और दोसी अवस्य सजा पाएगा, धार्मिक प्रमपरा के नुसार पंचक होने के कारण, उनके सिस्यों और नयाईयों और अखाणा से चुड़े भे बदादिकारियों कि राय है कि कल आज जनता के दर्शन के लिए उनका पार्थी शरीर यहाँ पर भागंबरी पीठ पर ही रहेगा, कल पांच सदस्य एक टीम उनके पार्थी शरीर का पोस्मार्टम की कारवाई को संपन्न करेगा और उसके उपरांत, जो भी धार्विक रीती है सास्त्रोक्त पत्तती से उनकी भावनों के उनरूप समाधी का कारिक्रम यहाँ पर संपन्न होगा, और इसी पर चर्चाग लिए हमाई साथ लगातार है महंत बज्रंग दास जी और साधवी शिवानी दुरगा जी, पहले साथवी शिवानी आपकी पास आते हुए, आपने भी जिक्र किया था थोड़ी देर पहले कि आजकल कुछ लोग ऐसे हैं जो शिश्य नहीं बलकि शिकारी का नकाब पहन के आश्रम या मठ में पहुच जाते हूं उन्हें पहचाना मुश्किल होता है, तो क्या आप गी कहना चाह रही है कि आनंदगिरी वही शिकारी है, जिसकी नियत संपत्ती पर थी, पैसो पर थी, बजाए अपने गुरू से कुछ शिक्षा लेने के? मैं कोई भी कटाक्ष नहीं कर सकती इस मामले में, क्योंकि मैं परस्नली आनंदगिरी ची को नहीं जानती थी, मैं उनसे मेरा भेंट एक आद बार नमोना रायन हुई थी, वो भी जब हमारे अखाडों की मीटिंग्स हुई हैं तब ही उसी समय पर, तो परस्नली में जानती नहीं, ये जाच ही बता सकती है कि सत्य क्या है, हम किसी पर दोशार उपण कर दें और दोशी ना निकले, तो ये भी दोश हो जाता है, तो इसके लिए ये जाच के बाद ही पता चलेगा कि सत्य क्या है कि आनंदगिरी है या उनको मोहरा बनाया गया है नरेंदर गीरी जी के साथ इस तरह का करके और उनको भी साथ में जैसे कि एक तीर से दो निशाने कोई लगाना चाहता हो कोई शड्यंत्र के तहट इस चीज को किया गया है आपने वीडियो देखी होगी जिसमें आरंदगिरी महंत नरेंदर गिरी के चड़नों में बैठे हुए हैं माफी मांग रहे हैं और वो बार बार उसी वीडियो का हवाला देकर कह रहे हैं कि हमारे बीच कोई विवाद था ही नहीं जो थोड़ी बहुत नाराज इतने आरोप लगे हो महिला के साथ चेड़ चाड़ के भी वो गुरू पर आरोप लगा रहा है कितना गंभीरता से देखा जाए है यह एक विशह है क्योंकि मैंने भी इस तरह की खबरें सब पढ़ी थी और तब मुझे बहुत दुख हुआ था कि अगर शिशे इस तरह से करते हैं तो जिस पर गूरू सबसे ज़्यादा सने हैं विश्वास रखते हैं गुरू उनको अपने पार सब्रिपिग है है उनसे अगर वो पुत्रवत्स नहीं जो शिश्य को मिल रहा है वो शिश्य ही अगर धोखा दे जाए तो इससे बड़ा सदमा गुरू के लिए नहीं होता ये एक सत्य है और इसको हम इसको अंदेखा भी नहीं कर सकते जो पास्ट में घटनाई हुई है उन्हें अंदेखा न इस स्टेटमेंट को आप किस तरीके से देख रहे हैं कि सी नेता का भी कुछ माना जा रहा है कि उस नेता का भी रोल है वो वी काफी मानसिक दवाब बना रहा था परिशान कर रहा था लेकि मैं दूसरी तरफ समाजवादी पार्टी कर रहे हैं कि इस तरीके से जाच होनी चाहिए कैसे देख रहे हैं आप महांत बजरंग दैस जी आपको आवाज मिल रही है लेकिन इसका राजितिक नहीं होना चाहिए दूसरी चीज मुझे जो लगता है वर्तमान की परिस्थितियों में आज इकल मठ हैं मंदिर हैं इनके जो आश्रमों की संपत्य पर भू माफियों का गुंडों का निगाह बनी रही है वर्तमान के परिस्थितियों में जितने भू माफिया है गुंडा है वदमास है छीक है एक छोटा सा रियक्शन साथी शिवानी जी आपसे इस क्या लग रहा है आपको इस पूरे मामले में आप राजनिती करण हो रहा है गहन विशय है साथू समाज की मर्यादा जिस तरह से राष्टर की मर्यादा होती है इसी तरह से साथू समाज की अपनी मर्यादा है जिस तरह से राष्टर हमारा मान है हमारा सर्ताज है उसी तरह से साथू समाज भी हमारे माननिये हैं और इनके उपर राजनीती ना करते हु पूरी जो इस्तिती है जो पूरी मिस्ट्री है वो पूरी गुत्थी उलचती ही जा रही है कडिया एक जुड रही है लेकिन तस्वीर साफ नहीं हुई है जाज का विशे है क्या मठ की जमीन ही असल विवाद का पूरा मुद्दा भनी प्रेस्टिट प्रेस्ट प्रेस्ट अवन प्रेस्ट प्रेस्ट रही है आप आप स्वाद सब्सक्राइब जाए है